आप देख सकते हैं मेरी स्किन को कितनी ज़्यादा ग्लोइंग हो गई है, बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं है। ये देखिए।
Hey everyone, welcome to informative housewife. Friends, आज मैं शेयर करने वाली हूँ अपने वो मोस्ट सीक्रेट टिप्स जिनके थ्रू मैंने अपने फेस के सारे के सारे मार्क्स को हटा दिया और साथ ही साथ एक glowing skin मेरा हो गया, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। इसमें थ्री प्रोसेस होंगे, एंड तक ज़रूर देखिएगा, आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है ये। तो now let's move on to the video. But video में मूव ऑन करने से पहले बोलूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल बटन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करें। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने scrub बनाया है और scrub बनाने के लिए मैंने लिया है ये शुगर को, मैंने थोड़ा सा चीनी को पीस लिया है, देख सकते हैं बिल्कुल फाइन पार्टिकल हो गया है। और यहाँ पे मैंने लिया है टमाटर। तो ये मेरा favourite and most favourite scrub है जिसे मैं यूज़ करती हूँ, अप्लाई करती हूँ। प्रीवियस वीडियोस में आपने देखे होंगे कि मेरे स्किन पे काफ़ी सारे मार्क्स भी थे और स्किन थी, इवन नहीं थी और pimples ये सब थे। तो कैसे मैंने उनको छुटकारा पाया यही मैं आपको आज शेयर करने वाली हूँ। तो ये मैं इस तरीके से इसको लगा लेती हूँ, मैं पीसती नहीं हूँ और सिंपली मैं इसे रब करती हूँ। आपका फेस जो है वो क्लीन होना चाहिए। आपको अपने फेस को जेंटली रब करना है, धीरे धीरे ही घिसना है, बहुत ज़्यादा ज़ोर से नहीं घिसना है। और ये प्लेट लेके मैं इसलिए बैठ जाती हूँ because जो कुछ भी अगर इसमें से निकलेगा, चुएगा तो वो इसी में गिरेगा। अगर आप अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं तो आप इसको थोड़ा सा ऐसे निचोड़ सकते हैं, इसका जूस निकल जाएगा और अपने फिंगर की हेल्प से भी कर सकते हैं। क्योंकि मेरा टमाटर थोड़ा सा ज़्यादा सख्त था तो अभी मैं फिंगर की हेल्प से कर लूँगी। सो गाइस, मैं फेस वॉश करके आ चुकी हूँ। आप देख सकते हैं अगर आपके पोर्स जो है वो क्लीन रहेंगे और इस तरीके से आप scrub करेंगे तो आपके पोर्स बिल्कुल क्लीन हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे और इस तरीके का आपको ग्लो मिलेगा। तो अब चलिए हम अप्लाई कर लेते हैं। हमारा सेकंड स्टेप जो है वो face mask का है। यहाँ पे मैंने face mask बनाया हुआ है, कैसे इसे बनाना है वो प्रोसेस प्रोसीजर जो है वो मैं शेयर कर रही हूँ। तो यहीं पे दिखा दूंगी मैं कैसे बनाया मैंने। अप्लाई कर लेना है, मैं इसे फिंगर की हेल्प से ही अप्लाई कर लूँगी।
face mask बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया हुआ है एक क्लीन बाउल, तो आप कोई भी धुला हुआ कंटेनर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने एक चम्मच यहाँ पे बेसन लिया है और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी dahi. dahi में lactobacillus होता है जो आपके स्किन को क्लियर करता है और आपके स्किन टोन को लाइटन एंड ब्राइटन करता है, आपके दाग धब्बों को बिल्कुल ठीक कर देता है। और मैंने यहाँ पे लिया है नींबू, आधा नींबू निचोड़ लेना है आपको। नींबू में विटामिन सी होता है जो आपके दाग धब्बों को बिल्कुल ठीक कर देता है, आपके फेस को clean, clear and brighten up बनाता है। उसके बाद आपको लेना है अ पिंच ऑफ हल्दी। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल गुण होता है, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी जो होता है वो आपके pimples को हटाता है। अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद आपको अप्लाई करना है। सात दिन आप अप्लाई करके देखिए और देखिए आपको विजिबल रिजल्ट मिलेगा, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। मास्क को अप्लाई करने के बाद आपको ट्वेंटी मिनट्स तक रखना है या फिर जब तक ये सूख नहीं जाता। उसके बाद आपको इसे धो लेना है। मेरा मास्क जो है वो थोड़ा सूख गया है जैसा कि आप देख रहे हैं। उसके बाद आपको इसे रब करके धोना है ताकि आपके dead skin cells जो है वो निकल जाएँ। यहाँ पे मैंने अपने फेस को अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है और उसके बाद एक किसी भी कॉटन के कपड़े से आपको अपने फेस को अच्छे से डैब डैब करके पोंछ लेना है। उसके बाद हम थर्ड प्रोसेस करेंगे। ये जो प्रोसेस है अगर आप seven to ten days regular करते हैं तो आपके जो डार्क सर्कल्स या फिर जो भी scars के pimples के जो दाग धब्बे निशान हो जाते हैं, किसी भी तरीके के दाग धब्बे निशान, वो ठीक हो जाएंगे। तो यहाँ पे थर्ड स्टेप के लिए मैंने लिया है एलोवेरा। आप aloe vera gel भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने बादाम रोगन का तेल लिया हुआ है, बादाम का तेल। अगर आपके पास बादाम का तेल नहीं है तो आप नारियल का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं अपने नाखून से ही काट लेती हूँ, इसके छिलकों को निकाल लेती हूँ, दो पार्ट में ऐसा कर देती हूँ। ये मुझे बहुत ही ज़्यादा इजी फील होता है, इस वजह से मैं ऐसा करती हूँ। आप चाहें तो चाकू की हेल्प भी ले सकते हैं। इस तरीके से दो हिस्सों में करके उसके बाद आपको अपने फेस पे जेंटल रब करना है। देखिए जैसे ही आप रब करेंगे aloe vera gel को तो आपके फेस पे एक शीन आ जाएगा, एक ग्लो आ जाएगा। रोज़ रात को ये तीनों प्रोसेस अगर आप करते हैं तो आपके फेस पे तो मतलब भूल जाएंगे आप अपने प्रीवियस फेस और आपको बिल्कुल अपना नया फेस नज़र आएगा। उसके बाद आपको इसे टू टू थ्री मिनट आपको बस रब करना है जेंटली, जैसा कि मैं रब करके दिखा रही हूँ। और मैं ऐसा करती हूँ, मुझे ये बहुत इजी फील होता है बिकॉज़ अगर आप चाहें तो पतंजलि का जो aloe vera gel है उसमें दो बूंद ना, नारियल का तेल या फिर दो बूंद बादाम का तेल डाल करके आप इस तरीके से रब कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि मुझे ये बहुत इजी स्टेप लगता है तो मैं पहले इसको अप्लाई कर लेती हूँ, उसके बाद मैं ऑयल को अप्लाई करती हूँ। बस एक से दो बूंद लेना है, एक बूंद ही बहुत ज़्यादा काफ़ी है क्योंकि मेरी फेस, मेरा जो फेस है वो ऑयली स्किन है तो मैं सिर्फ एक बूंद लेती हूँ। अगर आपका फेस ड्राई स्किन है तो आप इसके दो बूंद ले सकते हैं तेल के। और यकीन मानिए ये बिल्कुल भी चिपचिपा फील नहीं होता और साथ ही साथ ये आपके स्किन में पूरी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने बादाम का तेल मैं ले रही हूँ, मेरे लिप्स पे थोड़ा सा लग गया है, वो अनइवन फील होता है, इस वजह से मैंने उसको निकाल दिया।
उसके बाद मैं यहाँ पे बस एक से दो ड्रॉप लूँगी, एक ड्रॉप ही मेरे लिए बहुत है बिकॉज़ मेरी ऑयली स्किन है इस वजह से। और आपको बस जेंटली इसको मसाज करना है और आप बिल्कुल नहीं पाएंगे कि आपके फेस पे कहीं भी स्टिकीपन दिख रहा। बादाम के तेल का फ़ायदा आप जानते हैं, बादाम में विटामिन ई होता है जो आपके कोलेजन को बूस्ट करता है, आपके स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव करता है, इवन स्किन टोन आपको प्रोवाइड करता है और साथ ही साथ आपके जो रिंकल्स की प्रॉब्लम होने लग जाती है वो चली जाती है, रिंकल्स नहीं होते हैं, ब्राइटन हो जाता है, स्किन स्मूथ हो जाती है। आपको दूसरे आ, क्या कहते हैं मॉइस्चराइज़र यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप इस तरीके से सिर्फ इन दोनों चीज़ों को अप्लाई करके सो जाते हैं तो आपकी स्किन जो है वो बिल्कुल यूथफुल हो जाएगी और ग्लोई, brighten up, सब कुछ मतलब बहुत अमेजिंग सी स्किन हो जाएगी। आप खुद ही देख सकते हैं, सिर्फ सेवन टू टेन डेज़ आप करके तो देखो, फिर आप अनसब्सक्राइब कर देना मेरे को अगर आपको फ़ायदा नहीं हुआ तो। बस फिर आपको कुछ भी नहीं करना है, इसको अप्लाई करके ही आपको सो जाना है। अगर आपको बेकार सा लगे तो आप फेस को वॉश कर सकते हैं, बट मैं इसे अप्लाई करके ही सो जाती हूँ। और ये हो गया मेरा third step complete।
Hey guys, so I hope the video जो है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहा होगा, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहा होगा। आप देख सकते हैं मेरी स्किन को कितनी ज़्यादा ग्लोइंग हो गई है, बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं है, ये देख सकते हैं। आ, कहीं से भी कुछ आपको नहीं मिलेगा। आ, तो इस तरीके ये स्टेप्स आप फॉलो करें और आप देखेंगे कि जल्दी ही आपके जो pigmentation होता है वो दूर हो जाएगा, झाइयाँ दूर हो जाएंगी, डार्क सर्कल्स दूर हो जाएंगे और साथ ही साथ आपके फेस पे जो भी scars होते हैं, जो भी दाग हो गए होते हैं, वो सारी चीज़ें आपकी दूर हो जाएंगी। तो वीडियो ज़रा से भी यूज़फुल या हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर ले और हाँ, मिलती हूँ मैं आपसे तब तक के लिए बाय बाय। डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करें बिकॉज जो भी मैं अच्छे और यूज़फुल वीडियोस डाली रहती हूँ उनका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाता है। Okay then friends, bye bye.